हमारे साथ प्रदीप है यूपी से स्वागत है प्रदीप आपका नमस्कार नमस्कार मेरा सवाल अधिन जी जी बताइए नमस्कार जी आदा इसार मैं उमारे पिता जी है करीब उमर है उनकी 25 साल तो उनके घुटनों में डर्ध रहताव सुजन भी रहती है चीक है और उनको तरदी हो या गर्मी हो मिला हर जुपान सा बना रहता है ठीक है ठीक है अच्छा देखिए घुटनों के तकलीफ के लिए हर घर में एक बुज़ग है और हर बुज़ग को एक तकलीफ है जोडों की तकलीफ घुटनों की तकलीफ कमर की तकलीफ अगर वो यह चाहते ह कि उनकी सुरक्षा के साथ वो ठीक हो जाए तो एक रो मैटेरियल आता है उसको कहते है गॉन सिया गॉन सिया गम गॉन मतलब गम गॉन सिया देखने में ब्राउन और जायके में कड़वा होता है असली बाला लीजे और सो दो सो ग्राम खरीद लीजे इसका पाउडर बना के द दो चुटकी शाम पानी से या बगेर चर्बी के दूस से या जूस से खिलाए दो बार तो उनका कैसा भी दर्द है ठीक होना मुम्किन है जुकाम जो बना रहता है उसके लिए लिसोड़ा आता है लिसोड़ा गाउंवाले सब जानते हैं लिसोड़ा आप सर्च भी कर सकते ह और उसको एक चम्मच में जितने आएं सुकावा मिलता है उसे पानी में उबालके उन्हें पिलाया करें रोजाना एक बार या दो बार तो उनकी सर्दी भी ठीक होना मुम्किन है नेक्स्ट कॉलर है मुन्ना बकसर से हमारे साथ स्वागत है मुन्ना आपका जी बोलिए ऑठाव के पेशन्ट है ठीक है हमारा सुगर आया दूसर चोटिज दूसर चोटिज दवा खाने के बाद दूसर चोटिज है यह खाली पेट की है या खाली पैट की कितनी होती है 110 110 अच्छा तो दिखिए जिन लोगों को शुगर होती है उनकी खाना खाने की बाद की शुगर जितनी होती है खाली पैट की उससे दोग नहीं हो जाती है ये उनका रोग है और इसके लिए आप दवा सही दवा ले रहे हैं और जो खाली पेट की है 110 है अगर 100 के अंदर आ जाये तो बहुत अच्छा है एक दवा है एक सिर्का है वो बहुत इसमे मशूर है और बहुत कामियाब भी है आप उसे ले ले जैतुन का सिर्का आप दो तीन चम्मश सुबा दो तीन चम्मश शाम अपने सबजी अबजी में मिला कर भी ले सकते हैं पानी में मिला कर भी ले सकते हैं तो इससे शुगर कंट्रोल रहने के साथ आपके जो पार्ट्स और बाडी जिनको डाइबटी नुकसान देती है जैसे किड्नी आखें लीवर दिल त ने चम्मश श्राप वह चाहिती साथ से बात करना है अखेंटी साथ से जी मोहानी जी आदा बताईय किया से वा एक इक तो पहले तो मेरे पीठ में पत्री है इम प्तित के थेरी में पत्री है जो मतलब पुरानी है कितनी बड़ी है मतलब 18-20 तक है ठीक है अध्या M.L टीकि यह भी ज्यादा और पुचर चलती है जो मतलब ठोड़े निकल आते हैं और उमर है मेरी पिचर तर अरे बाप तो बहुत ही नियर है मैं आपका बड़ा इतराम करता हूँ अच्छा देखिए पित्र की पत्री जब बड़ी होती है तो उसे आपरेट ही करना पड़ता है और जिसके भी पित्ते में पत्री होती है जब भी वो कुछ खाता है तो वात पित्र और यह सब बड़ी ज देती है अच्छा तरीका यह है कि इसको आप रिमूव करा दें आजकल बहुत अच्छे ऑपरेशन है जो पता भी नहीं चलता और कैमरा डालके ऑपरेशन कर देते हैं पेड़ में तो आप उसके लिए दवा ना लें तो बहतर है और बाकी जितनी आपकी परेशानिया है उस क्योंकि इतनी परिशानी कर देती है कभी कभी क्योंकि वो पित्ता जो है बहुत बारीक होता है एक इसकिन की तरह एक धिली की तरह होता है वो कभी कभी उसमें यह इन्फेक्शन ऐसा कर देती है कि जान बचानी मुश्किन होती तो मेरी बात पर गोर करना और कभी भी से नि पंजारी पंजाब से हमारे साथ, स्वाइब है आपका? अजाब हबीम साथ, आदा वर्द, आदा वर्द, कहते हैं जनाब? बहुत किर्पा आपकी, मैं बहुत देर से स्फिरना और सौफ की मेरा आसा कबन के लिए, अब मुझे कुछ काम नहीं करती हैं, खाफी देर इसने बहुत अच्छा गाम किया है, अच्छा आप ये बताएए, जनाब और स्वाव की बात्रा में लेका ठीके ठीके ठीके, राप को लेते थे, अच्छा देखिए, आपको ये किसी वैद ने ये हकीम ने बताया था, कि ये लेना है? हलो? एक जजज साब थे, मुझे ने मुझे को कुरेणा भी बताया था, एक वार तो बहुत अच्छा चलाएगी? ठीके, मैं ये ही बताना चाहरा था आपको, देखो, जजज साब का काम है, कानून के फैसले देना, हम किसी भी के भी कहने से कोई भी चीज शुरू नहीं कर सकते, जो सना मकी है, ये पेट को उधेर देती है, इससे वोश्यार रहे हैं, लोग खाते हैं, लेकिन ये आतों को उधेर देती है, कोई भी कुछ भी बतायता है, कोई आके बतायता है, कि वो तिर्फला लो, ये तिर्फला और सना मकी, ये सब अच्छे लगते हैं, कि इधर खाया, इधर पेट साफ, आदमे सोचता है, डॉक्टर ने मुझ से हजार रुपे ले लिए, और ये दो पैसे का निसका ने मेरा प तिर्फला हो, इसको बदाम के तेल में भूना जाता है, और या कोई गरीब आदमी हैं, तो अरणडी के तेल में, भूनते हैं इसे, अरणडी के तेल में भूनकर इनकी हिद्दत खتم हो जाती है, जो नुखसान पहुंचाने वाली चीज़ है, वो खतम हो जाती है, फिर इसे कोई चीज इस्तेमाल ना करें, कोई भी जो लोग, करोन लोग मेरी बात सुन रहे हैं, तो ये सब जो लोग आके बताते हैं, बाबा लोग और ये वो, तो इनकी बात में आपको फाइदा तो लगता है कुछ दिन के लिए, लेकिन हमेशे के रोगी हो जाते हैं, देखिए, मैं आपको एक नुस्खा बता रहा हूँ, सौफ, सौट, अजवाइन, धनिया, सौफ, सौट, अजवाइन, धनिया, जीरा, और एक नमक आता है कलोंजी का नमक, उसे आसान जबान में कहते हैं, या एस्टेक कलोंजी कहते हैं, एस्टेक कलोंजी या नमक कलोंजी भी कह सकते हैं, वो इसमें 100 ग्राम मिला लिजए और इन सब को पौडर बनाएए, घर पर, बाहर से पिशावा बिलकुल नहीं लाना, और ये आप एक चमश सुबा एक चमश खाएंगे, तो आपको पीट में रहात होगी, और आप से हत्मा जिन्दी गुजार सकते हैं, चलिए अगले कॉलर हैं, राज कुमार अंबाला से हमारे साथ, स्वागत है आपका? अब जी मैटम जी नमस्कार भी, जी नमस्कार, दो तीन साल होगे, लाल-लाल किशाब पड़े अपके हैं, ठीक है, चिदिए जिन लोगों को भी चकत्ते से पढ़ जाते हैं, बाड़ी पर लाल-लाल चकत्ते हो जाते हैं, कुछ भी खाते हैं, तो ये अलर्जी है एक तरह की भुट आसान इलाज है, आसान इसलिए है कि दोनों चीज़ां आपके कचन में हो सकती है, अलसी को लिजे, आपकी मम्मी हो और पत्नी हो उनसे कहई अलसी ले दें हलका सा भून के, बहुत हलका सा भून लीजे अलसी को और पार्डर बना लिजे, और एक चमच अलसी और एक चुटकी या आदा चुटकी सोड़ा खाने वाला इसी मिलाकर आप रोस खाईए आदा चुटकी सोडा, एक चमच अलसी का पॉडर, भुनावा, हलका भुनावा, आप खाएंगे अगर कुछ दिन या कुछ हफते, तो आपकी परिशानी ठीक होना मुम्किन है तो चलिए आपकी परिशानी एकदम ठीक हो जाएगी, क्योंकि अब आपने देसी नुसके यहाँ पर जान लिये हैं, दर्श को आप लोग कॉपी और पैनले के जरूर बैठिये, क्योंकि एक एक नुसका तभी आप लोग समझ पाएंगे, अगर आप लोग कॉपी पैनले के न हब्स के प्रमोटर हैं और रिसर्चर फाउंडर हैं हकीम सुलिमान खान सहब जी, जिसकी 500 से भी जादा फ्रेंचाइजी देश भर में हैं और ये एक ब्रैंडिट कंपनी है, इसी के साथ कुछ और कॉलर जुड़ गए हैं, उनसे बात कर लेते हैं, जी नमस्कार, स्वागत है आपका, रावजी स्वागत है आपका, तेज अवाज में बात कीजिए, आपके अवाज बहुत कमारी है, क्या तकलीफ है, कमर दर्द है और, मैं समझ गया, ठीक है, एज बता दीजे अगर आप मौजूद हैं, वैसे आपकी मम्मी हैं तो 45 प्लस होंगी, आप हैं तो उमर बता दीजे वरना नस्खा एक ही है, वो है, देखिए, एक गौन आता है, जिसे गौन सिया कहते हैं, काला गौन भी कहा जाता है, यह जायके में बहुत कड़वा, और साइज में थोड़ा बड़ा-बड़ा सा होता है, ब्राउन कलर का होता है, लेकिन गौन सिया कहते हैं, या काला गौन कहते हैं, यह ले लीजे 100-200 ग्राम, और यह अच्छा काम करता है, एक रो मैटरियल है, रो मैटरियल लेना, पिसावा बिलकुल मत लेना, कोई भी दे, और असली लेना नकली भी मिलता है, तो इसको पाउडर बना लीजे, और दो चुटकी, दो चुटकी है, एक चुटकी और एक और चुटकी, दो चुटकी सुबा, नाच्छते के बाद, दो चुटकी शाम को खिलाना चुरू करें, यह 100-200 ग्राम खत्म ह होने तक गौन, आपकी मम्मी का ठीक होना मुम्किन है, नेक्स्ट कॉलर है, सुनील जारखंड से हमारे साथ, स्वागते सुनील आपका, चले लगता है, आप से संपर्क हमारा टूट गया है, एक बाद फिर से आप संपर्क साधने का प्रियास कीजेगा, नेक्स्ट कॉलर ज ताइस कीजेगा है, स्कीजेगा है, हाथ और इस पर हो गया है, हाथ और प्रिव्मेंट, जी, ठीक एज बताईे गया, अग्समाणा है, हमारा क्रिक्टिक है, ठीक है, ठीक है, ओच्छा देखिए, और अलसी, ने लिए, चार पांच सो ग्राम हलका सा भून लीजे और इसमें 500 नहीं बलके 600 ग्राम अलसी लीजे और इसमें सोडा मिला ये 50 ग्राम खाने का सोडा और इसको अलसी को पहले हलका सा भून लेना और फिर इसमें 50 ग्राम सोडा खाने वाला मिला लीजे और 100 ग्राम आपको इसमें मिलाना है नमक कलोंजी कलोंजी का नमक आता है जिसे नमक कलोंजी कहते हैं और इसे ये एस्टेक होता है कलोंजी का कलोंजी का एस्टेक तो ये सब आप मिक्स कर लीजे और एक चम्माश सुबा एक चम्माश शाम यानि तीन चार गिराम पानी के साथ दो बार लिया करिए एक बार मैं यह वैसे फाइदा शुरू हो जाता है जरूरत पड़े तो दो बार भी ले सकते हैं खाने के बाद यह 600-700 ग्राम मैटेरियल खतम होते होते आपकी इसके इनका ठीक होना मुमकिन है नेक्स्ट कोलर है अमित इंदाऔर से हमारे साथ स्भागत है अमित आपका आपको करता हूं जी आदा मैं आपको करता हूं बताइए जानना जा रहा हूं कि सब्सक्राइए जी जी मैं सुन रहा हूं आप बताइए अभी अभी से बाल सब्सक्राइए जो रहे हैं तो अगर नजला है तो नजले का इलाज करना पड़ेगा और कोई और अगर आपको हार्मोनल कुछ है तो उसका टेस्स करा लें वो ठीक करना पड़ेगा नजला रहता है तो नजले का इलाज है लिसोड़ा लिसोड़ा खरीद ले और रोज आना एक चम्मच में इस्ति लिसोड़ा ये सुके मिलते आएं वो पानी में उबाल के सुबह निहार मों पी लिया कर है और वेकli 30 साल भी अप अच्छी हो गई है कि हमर आधी हो जाती कि हमारी हंड़ोस्तान में जो एच का रेश्यो है वो 60 और 65 है तो 30 साल मैं क्या मैं अब 60 साल का हो गया तो मैं अभी अपने आपकोह समझता हूँ कि मैं तो alltid अपानी की इ做 एक और कुछ और कुछ यह बाल रुके रहे, जो है वो सलामत रहे और जो है वो सफेद ना हो इसके लिए इन इसका बताया